नमस्कार में डॉक्टर अमुरूता कदम। नॉक्टर अमुरूता स्कीन केर या माजे यूट्यूब चैनल मधे तुमा सरवान सा स्वागत आहे। तर आज़्चा अपला विशय आहे तो मैं जे स्कीन टैग आणि तैचा सर्जीकल रिमुवल। जनरली स्कीन टैग्स हे छोट्या आणि मोठ्या साइच से आसता आणि त्यानू सर्थ याची ट्रीट्मेंट हरती। शक्य तो छोट्य स्कीन टैग्स आसता ते होमेपती काउश्वदान नी निगून जातात। जनरली स्कीन टैग्स सर्जीकली रिमुव करावे लगतात। तरह आता आपन पहुयात त्याची प्रोसीजर। तरह जो स्कीन टैग्स तो अपलेला हाँ रिमुव करने साथी अपन अंडर लोकल अनस्थेश्या। तितल्या ती जागा काही बेला साथी बधिर करून, मग तितल्या प्रोसीजर करून तो काडला जात। तरह लोकल अनस्थेश्या चा इंजेक्शन तिला जात। आणि ही सिंगल डे प्रोसीजर राहे, सिंगल सिटिंग होते। अगदी 15-20 मिंट इतक्या कमी काला वधिमाले हून जाते। अपन पहातो है ते अनुसार इथा लोकल अनस्थेश्या स्किन टैक्ग जिते स्किन ला चिकटला ही ते ते चा मुलाशी व्यवस्तित देनों गरजेचे जयोड़े अनस्थेश्या व्यवस्तित दिला जातो ते उड़े ते कमी ब्लीड होता। यथ भरख्त कमी ब्लीड पैसंद ला तरास जहीं कमी होतो् तर सिंटाइक्स बॉस्तित इड़ेचल शोची नंतर ही स्किन टाग गेनागा प्रमान खुब जासता अश्ता हुआ। युद्ध है का अज्व होर्मोनल चेंजे जर कही जहले छरीराव में तो त्या मुझे पन्सकीन टाग से प्रमान जासता अट्याश्ता है। हेरी डेटरी जर आई वड़लान ना चामखेड़ान से प्रमाण से तर तस तेच प्रमाण मुलान मदे ही असुशकत तर आता हाज वस्किन टाग आहे यला आपन व्यवस्ति अनस्तेशिया दिलेला आहे तर पेशंट ला पुडची जी प्रोसीजर आहे कि जानोनार नहीं आण यह चानां तर आपन सर्जिकली स्किन टाग्स रिमूव कराया चा से तर रेडियो फ्रिक्वेंसी के वा एल्माण या सर्के माशीन सा अपन वाप बरतो आणि तर तुम्ही प्रोब जोस्तो तो जहोड़ा प्रिसाइस टच कराल तेवड़ा ते उड़ा ते इंटैक्ट अधा जासता हुईल ब्लीडिंग जासता हुएल ते अमा प्रोब एक्कूरेट झानिके आप्रे साइस ठीकानि टच करनों ही जासते महत्वा चाहिए आता था कि इन्टैक्ष आता थोड़ा सा साइसला मोठाय ते चेमौ इथे थोड़ा सा ब्ली डिडिंग जासता होने ची शक्क्यता आहे त्या मुझे आपन तयारी नुसार प्रोसीजर करने सथी शुरुबात के लिया है अथा प्रोब व्यवस्ति टच करून जाले नंता स्किन इंटाक्ट निगाले लाहे अथा पुडच काम आहे त्या मुझे इतला ब्लीडिंग स्टॉप होई परें तो अपन प्रोसीजर करत रहाना यान मुझे ज़ ब्लीडिंग थामने सथी अपलेला कोयागुलेशन चाजो प्रोब आहे तो तिथे टच करावा लागेल अपलेला पहाव लागेल कि प्रेशर अपलाई करून प्लस कोयागुलेशन सब्रोब टच करून अशा दोन ही पद्धतीनी ब्लीडिंग थामने सथी अपलेला प्रयत्न करावे लागती अधा या स्किन टैक्स चाब अपतीत अजूने खूप मोठा गयरी समझ अस्तो कि याच मोगे कैंसर पसरत वासा बराईसलो करना वटत्त तरह अजिबत होत नहीं याच मोगे कांसर वगेरे काही पसरत नहीं कि वाहां कॉंटेजियस पढ़ नस्तो मजे एक का मोगे दूसरे जागिया लासेल ओर एक्जामपल काखेतो लासेल किया कम्रे वर अचेल तर तो रोच्या अपले हल्चा ली मुले तीथा फ्रिक्षन हो घर्शन अमूले तो इरिटेट हो शकतो कि जाना वुले सरका हो शकतो तो यह उड़ाच काय तो तैच अत्रास होतो अदर्वाइस कही जर खूब आपता चे सर्खाल आपता हाज ऑ शकीन टेग आए तो साधरन अडीच ते तीन सेंटिमेटर शीतेचे साइज आई ते योड़े मक्टे स्कीन टेग जर आस्तिल तेर कॉस्मेटिकली दिश्णेच दुष्टिनी ते अडचनी चपरू शकता तर असे स्कीन टेग मग सर्जिकली रिमूव करावे लगता अणि बर्याज दातेचा रिकरंस रेट अगदी नाइन्टीनाइन पॉइंट नाइन पॉइंट नाइन अस्तो परसेंट अस्तो मंझे एक दा काड़ा नाल ते पुन्हा रिकर भाईची पुन्हा याईची शक्के ता अगदीज कमी आस्ते तर अशा प्रकर्च अचर अपला शरिरावर काही अस्तो परसेंट नाइन अगदीज कमी आपला काड़ूंजा लेला आए अनि तिथल ब्लीडिंग देखिल पूर्ण पड़े थामलेला आए अनि स्कार फार रहनार नाही खड़ा फार पड़नार नाही दन्यावाद हाँ वीडियो अपनास कसा वटला है आमाला कमेंट सेक्षन में दे करवा तसेच अपलाय मित्रां सोबोच शेर कारला मिसुर नुका आमचा चैनल वरील वीडियो अपनास आवर्लास आमचा चैनल ला लाइक आनि सब्सक्राइब करा धन्यवाद